हेलो दोस्तों, आज हम आप लोगों को CBSE board का जो इंटर का English में सिलेबस है, चौथा लेसन आप लोगों का है RATTRAP, जिसके लेखक हैं सेल्मा लेगरलॉफ। इस कहानी को आज डिटेल में समझाएंगे। चलो देखते हैं, शुरुआत करते हैं कहानी। आ, इसमें बताया गया है कि कैसे किसी बुरे आदमी को दया और सहानुभूति प्रेम से कितनी आसानी से बदला जा सकता है। कहानी इस प्रकार है कि एक बार एक आदमी था जो तार की बनी छोटी चूहेदानियां बेचने चारों ओर जाता था। वह उन्हें दुकानों और फार्म हाउस से मांग कर लाए गए सामान से अपने हिसाब से स्वयं बनाता था, किंतु फिर भी व्यापार विशेष रूप से लाभदायक नहीं था। इसीलिए जीवन यापन के लिए उसे भीख मांगने तथा छोटी मोटी चोरी करने दोनों का ही सहारा लेना पड़ता था। फिर भी उसके कपड़े फटे पुराने होते थे, उसके गाल पिचके हुए और भूख उसकी आंखों में साफ झलकती हुई दिखाई पड़ती थी। कोई सोच भी नहीं सकता था कि ऐसे घुमक्कड़ के लिए जीवन कितना दुखद और नीरस हो सकता है, जो अपने ही विचारों में खोया सड़क पर चलता रहता था। परंतु एक दिन इस आदमी को विचार आया जो उसे बहुत ही मनोरंजक लगा। स्वाभाविक रूप से वह अपनी चूहेदानियों के बारे में सोच रहा था कि अचानक उसे विचार आया कि उसके चारों ओर की पूरी दुनिया, भूमि, समुद्र, शहर और गांव के साथ पूरी दुनिया एक बड़ी चूहेदानी के अलावा कुछ नहीं है। लोगों को ललचाने या फंसाने के लिए चारे वाली वस्तुएं डालने के अलावा इस, इस दुनिया का अस्तित्व और किसी उद्देश्य के लिए नहीं है। यह दुनिया संपत्ति, खुशियां, आश्रय, भोजन, गर्मी, वस्त्र ठीक उसी तरह देती है जैसे चूहेदानी पनीर और सुअर का मांस पेश करती है। और जैसे ही कोई चूहा भोजन की लालच में पड़कर उसे छूता है तो यह उसे बंद कर देती है और फिर सब कुछ समाप्त हो जाता है। फिर क्या हुआ? संसार के, संसार उसके लिए सचमुच कभी भी दयालु नहीं रहा था, इसीलिए उसके बारे में बुरा सोचने से उसे अजीब सा सुख मिलता था। वह अपनी बहुत सी नीरस यात्राओं के दौरान ऐसे परिचित लोगों के बारे में सोचना उसका इच्छित मनोरंजन बन गया था, जिन्होंने स्वयं को खतरनाक जाल में फंसने दिया था, और दूसरे उनके बारे में जो अभी भी ललचाने वाले चारे का चक्कर लगा रहे थे। एक अंधेरी शाम जब वह सड़क पर थकावट के कारण धीरे धीरे जा रहा था तो उसकी नजर सड़क के किनारे स्थित एक पुराने छोटे घर पर पड़ी और उसने रात भर का आश्रय पाने के लिए दरवाजा खटखटाया। उसे मना भी नहीं किया गया। आमतौर पर मिलने वाली दुखी चेहरों के बजाय घर का मालिक, जो बिना पत्नी और बच्चे का बूढ़ा आदमी था, अपने अकेलेपन में बातचीत करते हैं, बातचीत करने हेतु किसी को पाकर वह खुश हुआ।
शीघ्र ही उसने दलिया की हांडी आग पर चढ़ा दी और उसे रात्रिकालीन भोजन कराया। फिर उसने अपने तंबाकू के बंडल में से इतनी बड़ी फांक काटकर निकाली जो अजनबी और उसकी स्वयं की दोनों की चिलम के लिए पर्याप्त थी। अंत में उसने एक पुरानी ताश की गड्डी निकाली और सोने का समय होने तक अपने मेहमान के साथ ताश का मेजोलिश नामक खेल खेला। में एमजोलिश नामक खेल खेला। बूढ़ा आदमी दलिया और तंबाकू के प्रति जितना उदार था, उतना ही उदार अपनी गुप्त बातें बताने के प्रति। अतिथि को तुरंत ही बताया गया कि अपनी समृद्धि के दिनों में उसका मेजबान अर्थात वह बूढ़ा आदमी रामजे लौ उद्योग की जमीन में एक कृषक था और उसने उस भूमि पर काम किया था। अब जबकि वह दिन भर की मजदूरी नहीं कर पाता था, उसकी गाय ही उसका सहारा थी। हाँ, असाधारण थी। वह प्रतिदिन मक्खन के लिए दूध दे सकती थी और पिछले माह उसे पूरे तीस क्रोनोर भुगतान में प्राप्त हुए थे। बूढ़े व्यक्ति को अवश्य ऐसा लगा होगा कि वह अजनबी उसकी बात पर विश्वास नहीं कर रहा है कि उसने वास्तव में तीस क्रोनोर प्राप्त किए होंगे। बूढ़ा व्यक्ति खड़ा हुआ और खिड़की तक गया, चमड़े का थैला उतारा जो उसकी खिड़की के ढांचे में लगी एक कील पर लटका हुआ था और दस क्रोनोर के तीन मुड़े हुए नोट निकाले। ये नोट उसने अतिथि के आंखों के सामने जानबूझकर सिर हिलाते हुए रखे, अर्थात इस तरह पकड़े कि अतिथि को दिखाई दे जाए, और फिर उन्हें वापस थैले में ठूंस दिया। अगले दिन दोनों आदमी अच्छी मना स्थिति में जागे। कृषक को अपनी गाय दुहने की जल्दी थी और दूसरे आदमी ने सोचा होगा कि जब घर का मुखिया जाग चुका, चुका था तो उसे बिस्तर पर नहीं रहना चाहिए। वे एक ही समय साथ साथ घर से निकले। कृषक ने दरवाजे पर ताला लगाया और चाबी अपनी जेब में रख ली। चूहेदानी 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 बेचने वाले आदमी ने नमस्कार किया और धन्यवाद दिया और इसके बाद दोनों अपने अपने काम पर चले गए। किंतु आधे घंटे बाद फेरी लगाकर चूहेदानी बेचने वाला एक बार फिर दरवाजे के सामने खड़ा था। तथापि उसने अंदर जाने की कोशिश नहीं की। वह सिर्फ खिड़की तक गया, एक कांच तोड़ा, अपना हाथ अंदर डाला और उस थैले को पकड़ लिया जिसमें तीन क्रोनोन रखे थे। उसने पैसा लिया और अपनी जेब में डाल लिया। फिर उसने चमड़े के थैले को बड़ी सावधानी से उसके स्थान पर लटका दिया और चला गया। जब वह जेब में पैसा लेकर चला तो अपनी चतुराई पर बड़ा खुश हुआ। उसे महसूस हो, हुआ कि शुरू में मुख्य सड़क पर चलते रहने की उसकी हिम्मत नहीं थी। रास्ता बदलकर उसे जंगल में जाना चाहिए। शुरू के कुछ घंटों में इससे उसे कोई परेशानी नहीं हुई। दिन में कुछ समय पश्चात ही अधिक परेशानी हो गई। दिन में कुछ समय पश्चात ही अधिक परेशानी हो गई। क्यों? क्योंकि यह एक बड़ा और भ्रम डालने वाला जंगल था जिस जंगल में वो गया था, जिसमें वह प्रवेश कर गया था, फंस गया था।
आश्वस्त होने के लिए उसने एक निश्चित दिशा में चलने की कोशिश की, किंतु रास्ते अजीबो गरीब तरीके से आगे पीछे मुड़ रहे थे। वह चलता रहा, किंतु जंगल के छोर तक ना पहुँच सका। उसने महसूस किया कि वह जंगल के उसी भाग में इधर उधर घूम रहा था। अचानक उसे संसार और चूहेदानी के बारे में अपने विचार याद आए। अब उसकी स्वयं की बारी आ गई थी। अब वह स्वयं ही संसार रूपी चूहेदानी में फंस गया था। उसने चारों को, उसने चारे को उसको मूर्ख बनाने की अनुमति दे दी थी और फंस गया। मूर्खता से फंसकर दूसरे का धन चुरा लिया था और इस प्रकार संसार के मकड़ जाल में फंस गया था। पूरा जंगल अपने तनों, शाखाओं, झुरमुटों और गिरे हुए लकड़ों के साथ उसे एक ऐसी दुर्गम जेल की भांति घेर रखा था जिसमें से वह कभी भी निकल नहीं सकता था। दिसंबर समाप्त होने को था। अंधेरा पहले ही जंगल पर छाने लगा था। इसने खतरा बढ़ा दिया और उसकी उदासी और निराशा को भी बढ़ा दिया। अंत में उसे कोई उपाय न सूझा और वह बहुत अधिक थका हुआ था यह सोचते हुए ज़मीन पर गिर गया कि उसका अंतिम समय आ गया था। लेकिन जैसे ही उसने अपना सिर ज़मीन पर टिकाया, उसने एक आवाज़ सुनी, एक जोरदार लगातार थप थप की आवाज़। इसमें कोई संदेह नहीं था कि वह क्या था। वह उठ खड़ा हुआ। या किसी लोहे की फैक्ट्री से हथौड़े के प्रहार की ध्वनि है, उसने सोचा। पास में ही होना चाहिए। उसने अपनी पूरी ताकत जुटाई, खड़ा हुआ, लड़खड़ाते हुए ध्वनि की दिशा में चला। रामसे लौ उद्योग जो अब बंद हो गया था, थोड़े समय पहले प्रगालक, बेलनी मिल और ढलाई घर से युक्त इस विशाल कारखाना था ये एक। गर्मी के दिनों में पूरी तरह से भरी हुई नौकाओं की तस्वीरें, नौकाओं की कतारें उस नहर में चलती थी, जो इस इलाके के मध्य भाग में स्थित बड़ी झील की तरफ़ जाती थी और सर्दी के दिनों में मिल के पास की सड़क कोयलों की टोकरियों से छनकर गिरी कोयले की धूल से काली हो जाती थी। क्रिसमस से ठीक पहले लंबी अंधेरी संध्याओं में से एक लंबी अंधेरी संध्या को मुख्य लोहार और उसका सहयोगी भट्टी के पास अंधकार युक्त ढलाई घर में बैठे आग में डाले हुए कच्चे लोहे को निहाई पर डालने के लिए तैयार होने की कोशिश कर रहे थे। बीच बीच में उनमें से कोई एक लंबी लोहे की छड़ से सुलगते पिंड को कुरेदने के लिए खड़ा होता और कुछ ही क्षणों में टपकते हुए पसीने के साथ लौटता। जैसा कि प्रथा थी, एक लंबी शर्ट और लकड़ी के जूतों के अलावा कुछ भी पहने हुए नहीं होता था। हर समय भट्टी में कई प्रकार की दुनिया सुनाई दे रही थी। बड़ी धौकनी कराती थी और जलता हुआ कोयला चटकता था तथा आग की देखभाल करने वाला लड़का बड़ा खड़ खड़ का शोर करता हुआ बेलचे से भट्टी में कोयला झोंकता था। बाहर जलप्रपात दहाड़ते थे, तेज उत्तरी हवा फर्श के ईंटों पर वर्षा के कोढ़े मारती थी।
फिर संभवतः इस सब शोर के कारण लोहार का ध्यान कि एक आदमी गेट पर खोल कर आ गया, तब तक नहीं गया जब तक वह आदमी भट्टी के निकट आकर खड़ा नहीं हो गया। अब यही पहुँचा है जो चूहेदानी बेच रहा था। निश्चय ही रात के लिए किसी बेहतर आश्रय रहित गरीब घुमक्कड़ों के लिए कालिमा लगे शीशों से निकलने वाले प्रकाश की चमक के पास ढलाई घर की ओर आकर्षित होना और आग के सामने तपने के लिए अंदर आना बिल्कुल ही असामान्य नहीं था। लोहे का काम करने वालों ने घुसपैठियों पर एक सरसरी और निरपेक्ष भाव से अर्थात उदासीनता में नज़र डाली। वह जैसा ही दिखाई पड़ा, वह वैसा ही दिखाई पड़ रहा था जैसा उसकी तरह के लोग दिखाई पड़ते हैं। लंबी दौड़ी, गंदा, फटे हाल और उसके सीने पर चूहेदानियों का गुच्छा लटकता हुआ दिखा। उसने ठहरने की अनुमति मांगी और मुख्य लोहार ने उसके सम्मान में एक भी शब्द बोले बिना घमंड भरी स्वीकृत में सिर हिला दिया। घुमक्कड़ ने भी कुछ नहीं कहा। वह वहाँ बात करने के लिए नहीं, वरना तापने और सोने के लिए आया था भाई। उन दिनों रामसे लौ उद्योग का मालिक एक बहुत प्रसिद्ध लोहे का व्यापारी था, जिसकी सबसे बड़ी महत्वाकांक्षा बाज़ार में अच्छा लोहा पहुंचाना था। वह दिन रात यही निगरानी रखता था कि काम यथाशक्ति जितना संभव हो अच्छा हो, और इस समय वह ढलाई घर में निरीक्षण के लिए अपने एक रात, रात्रिकालीन दौरे पर आया था। स्वाभाविक रूप से जो पहली चीज़ उसने देखी वह लंबा घुमक्कड़ था जो भट्टी के इतना नज़दीक सरक गया कि उसके गीले फटे कपड़ों से भाप उठने लगी थी। लौ व्यापारी ने लोहारों को, लोहारों के उदाहरण का अनुसरण नहीं किया, जिन्होंने अजनबी की ओर देखने तक कृपा नहीं की थी। वह उसके ज़्यादा पास आया, उसे ध्यान से देखा और फिर उसके चेहरे को और अच्छी तरह देखने के लिए उसने झुके टोप को हटाया। चूहेदानियों वाले आदमी ने राम से, परंतु निसंदेह या तुम हो नील्स एलोफ, ओ निसंदेह या तुम हो नील्स एडोल्फ, उसने कहा, चूहे जो मकान का, वो रामसे उद्योग का जो मालिक था उसने कहा, अच्छा तुम नील्स एलोफ हो, तुम कैसे दिख रहे हो? चूहेदानियों वाले आदमी ने रामसे के मालिक लौ व्यापारी को पहले कभी नहीं देखा था और यह भी नहीं जानता था कि उसका नाम क्या था, परंतु उसके दिमाग में आया कि यदि वह भला आदमी सोचता है कि वह उसका कोई पुराना परिचित है तो शायद वह उसे दो क्रोनोर फेंक कर दे दे। इसीलिए वह उस लौ व्यापारी के भ्रम को तुरंत ही दूर नहीं करना चाहता था। हाँ, भगवान जानता है मेरे साथ बहुत बुरा हुआ है, उसने ऐसा कहा मनी मन में।
आगे क्या हुआ? तुम्हें रेजिमेंट से त्यागपत्र नहीं देना चाहिए था, लौह व्यापारी ने कहा। वह गलती थी, काश उस समय भी मैं सेवा में होता तो यह कभी नहीं होता। खैर, अब तुम मेरे साथ घर चलोगे। जमींदार के घर पर जाना और उसके स्वामी द्वारा सेना के पुराने साथी की भांति स्वागत किया जाना। हालाँकि इस बात से घुमक्कड़ खुश नहीं हुआ। फिर क्या हुआ? नहीं, मैं इसके बारे में सोच भी नहीं सकता, उसने बिल्कुल चौकन्ना अपने को दिखाते हुए कहा। उसने तीस क्रोनोर के बारे में सोचा। जमींदार के घर जाना स्वयं को स्वेच्छा से शेर की मांद में फेंकने या डालने जैसा होगा। वह तो बस यहाँ ढलाई घर यानी भट्टी में सोने का और यथासंभव चुपके से खिसकने का एक मौका चाहता था। लौह व्यापारी ने समझा कि वह अपने खराब कपड़ों के कारण शर्मिंदा है। कृपया ऐसा ना सोचें कि मेरा इतना सुंदर घर है कि तुम वहाँ जा ही नहीं सकते। एलिजाबेथ मर चुकी है, जैसा कि तुम पहले सुन चुके होगे। मेरे लड़के विदेश में हैं और घर पर मैं और मेरी सबसे बड़ी बेटी के अलावा कोई नहीं है। हम अभी अभी कह रहे थे कि बड़ी बुरी बात थी कि क्रिसमस पर हमारे साथ कोई नहीं था। अब मेरे साथ आओ और क्रिसमस के भोजन को थोड़ा और जल्दी समाप्त करने में हमारी मदद करो, ऐसा मिल मालिक के मिल मालिक ने कहा। किंतु अजनबी बार बार मना करता रहा और लौह व्यापारी को लगा कि उसे हार मान लेनी चाहिए, अर्थात उससे जलने की जिद नहीं करनी चाहिए। ऐसा लगता है मानो कैप्टन वान स्टेल ने अपने साथ आज रात ठहरना पसंद किया। स्तेन स्तोप यानी एक उपनाम जो है स्तेन स्त्रोप उन्होंने लिया। क्या नाम लिया? स्तेन स्त्रोप। उसने मुख्य लोहार से कहा, जो स्तेन स्त्रोम था, पीछे की ओर घूम गया, किंतु जाते जाते वह अपने आप हंसा और लोहार जो उसे जानता था अच्छी तरह समझ गया कि वह अपनी अंतिम बात नहीं कह चुका था। आधे घंटे से कम समय में ही ढलाई घर के बाहर उन्हें एक वाहन के पहियों की आवाज सुनाई पड़ी और एक नया अतिथि अंदर आया, किंतु इस बार यह लौह व्यापारी नहीं था। उसने अपनी बेटी को उसे लाने के लिए भेजा था और यह आशा करते हुए भेजा था कि हमसे ज्यादा इसको मनाने की शक्तियाँ अधिक है हमारी बेटी में। फिर क्या हुआ? उसने अंदर प्रवेश किया, पीछे पीछे अपनी बांह पर बड़ा फर यानी समूर का कोट डाले उनका निजी नौकर था। वह बिल्कुल आकर्षक नहीं थी, किंतु शालीन और बहुत संकोचशील लग रही थी। ढलाई घर में सब कुछ वैसा ही था जैसा कि पहले शाम को था। मुख्य लोहार और उसका सहायक कभी भी बेंच पर बैठे थे, अभी भी बेंच पर बैठे थे वो लोग, और लोहा और काठ कोयला अभी भी भट्टी में चमक रहे थे। अजनबी जमीन पर पसर गया था और अशुद्ध लोहे का एक टुकड़ा सिर के नीचे लगाकर लेटा हुआ था और उसने अपना टोप आँखों पर सरका लिया। जैसे ही वह लड़की ने उसे देखा, वह उसके पास गई और उसका टोप उठा दिया। साफ तौर पर उस आदमी को एक आँख खोलकर सोने की आदत थी। वह अचानक उछला और बिल्कुल डरा हुआ लगा।
डरो नहीं, मेरा नाम एडला वेल मेंसन है। मेरे पिताजी घर आए और उन्होंने बताया कि आज रात आप यहाँ ढलाई घर में सोना चाहते हैं और फिर मैंने आने और आपको ले जाने की अनुमति मांगी उनसे। कप्तान, मुझे बहुत दुख है कि आप इतने बुरे समय से गुजर रहे हैं। उस लड़की ने अपनी गंभीर आंखों से सहानुभूतिपूर्वक उसकी ओर देखा और फिर उसने देखा कि वह आदमी डरा हुआ था। या तो इसने कोई वस्तु चुराई है या फिर जेल से भागकर आया है, उसने सोचा और जल्दी से यह बात जोड़ी। कप्तान, आप आश्वस्त हो सकते हो कि कोई आपको हम उतना ही स्वतंत्रतापूर्वक जाने देंगे जितनी स्वतंत्रतापूर्वक आप आए हो। कृपया सिर्फ क्रिसमस की पूर्व संध्या पर हमारे साथ ठहर जाएं। उसने या इतने मिलनसारिता भरे अंदाज में कहा कि चूहेदानी के फेरी वाले को उस पर भरोसा हो गया। उसने क्या कहा? मिस, यह बात मेरे दिमाग में कभी नहीं आती कि आप मुझे लेकर परेशान होंगी। मैं अभी तुरंत चलूंगा। उसने फर का वह कोट स्वीकार कर लिया जो नौकर ने झुककर सम्मान करते हुए उसे दिया। उसे अपने फटे चिथड़ों के ऊपर डाल लिया उस चूहेदानी वाले ने और चकित लोहारों की तरफ भी निगाहें डाले बिना युवती के पीछे पीछे वाहन तक गया। किंतु जमींदार के घर की तरफ गाड़ी में बैठकर जाते समय उसे अनिष्ट की आशंका हो रही थी। क्या आखिर मैंने उस आदमी का पैसा क्यों चुरा लिया? अब मैं पिंजरे के अंदर बैठ रहा हूं और कभी भी इससे बाहर नहीं निकलूंगा, ये सोच रहा था। फिर क्या हुआ? अगले दिन क्रिसमस की पूर्व संध्या थी। जब लव व्यापारी भोजन कक्ष में नाश्ते के लिए आया तो शायद उसने अपने अपने सेना के साथ उस साथी के बारे में संतोषपूर्वक सोचा जिससे उसकी मुलाकात अप्रत्याशित रूप से हो गई थी। उसकी बेटी ने क्या कहा? फिर उसकी बेटी ने कहा, क्या कहा? सर्वप्रथम हमें या, यह देखना चाहिए कि इसकी हड्डियों पर थोड़ा मांस चढ़ जाए और फिर हमको यह देखना चाहिए कि इस देश में चारों ओर घूम घूम कर चूहेदानियां बेचने की अपेक्षा कोई दूसरा काम मिल जाए। बड़ी विचित्र बात है कि इसके साथ चीजें इतनी ज्यादा बिगड़ गई। पिछली रात मुझे नहीं लगा कि उसमें कोई भी ऐसी बात थी जो यह दिखा सकती थी वह कभी कोई शिक्षित व्यक्ति रहा था। तब पिता ने कहा, तुम्हें धैर्य रखना चाहिए मेरी छोटी बच्ची। जैसे ही यह नहा लेगा और नए कपड़े पहन लेगा तो तुम्हें कुछ भिन्न दिखाई देगा। पिछली रात वह स्वाभाविक रूप से शर्मा रहा था। उसके घुमक्कड़ वाले कपड़ों के उतरने के साथ ही उसके घुमक्कड़ वाले ढंग तथा तहजीब समाप्त हो जाएंगे।
फिर क्या था, उस व्यक्ति को जो चूहेदानी वाला था उसको नहलाया गया और ज्यों ही उसने ऐसा कहा, दरवाजा खुला और अजनबी अंदर आया, वही व्यक्ति। हाँ, अब वह सचमुच साफ सुथरा और अच्छे कपड़े पहने हुए था। नौकर ने उसने स्नान कराया, उसके बाल काटे थे और उसकी दाढ़ी बनाई थी। इसके अलावा उसने मील मालिक को सुंदर दिखने वाली पोशाक पहन रखी थी। उसने सफेद शर्ट, क्लफ लगा कड़क कॉलर और साबुत जूते पहन रखे थे। फिर क्या हुआ? फिर हुआ यूं मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, यद्यप उसका अतिथि अब खूब सज समरा था, लेकिन लौह व्यापारी संतुष्ट नहीं था। लौह व्यापारी संतुष्ट नहीं था। उसके माथे पर सलकटें आ गई थी, सिकने आ गई थी। और देखा कि उसने अजनबी को भट्टी के धुंधले प्रकाश में देखा था तो उसने गलती कर दी। अब जबकि वह वहां दिन के खुले उजाले में खड़ा है, उसे पुराना परिचित समझने की गलती कर दी मैंने। लगता है जिसे हमने पहचाना था वो नहीं है। उसने गरज कर कहा, इसका क्या मतलब है? अजनबी ने धोखा देने की कोशिश नहीं की। वह तुरंत भाप गया कि शान शौकत का अंत हो चुका है। उसने कहा, श्रीमान, यह मेरी गलती नहीं है। उसने कहा, यह मेरी गलती नहीं है। मैंने एक गरीब व्यापारी के अलावा कुछ भी दिखाने का नाटक नहीं किया और मैंने ढलाई घर में ठहरने की अनुमति पाने के लिए प्रार्थना की, किंतु कोई नुकसान नहीं हुआ। बुरे से बुरा या हो सकता है, मैं अपने फटे पुराने कपड़े पुनः पहन सकता हूं। गुस्सा काहे रहे हो? ये ऐसा कहा। तब लौह व्यापारी थोड़ा हिचकिचाते हुए कहा, अच्छा अच्छा, यह ईमानदारी पूर्व पूर्ण बात भी नहीं थी, तुम्हें यह स्वीकार करनी चाहिए और मुझे आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए। ये कहा उस लौह व्यापारी ने। यदि न्यायिक अधिकारी इस मामले में कुछ कहें। घुमक्कड़ एक कदम आगे बढ़ा और मेज पर एक घूंसा मारा। क्या बात है श्रीमान लौह व्यापारी, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, यह संपूर्ण संसार एक बड़ी चूहेदानी के अलावा कुछ भी नहीं है। सारी अच्छी चीजें जो आपको पेश की जाती हैं, किसी गरीब को परेशानी में डालने के लिए सजाई गई पनीर की बाहरी परत और सुअर के मांस के टुकड़ों के अलावा कुछ भी नहीं है। और यदि अब इस बात के लिए न्यायाधिकारी आए और मुझे जेल में डाल दें तो श्रीमान लौह व्यापारी याद रखें कि एक दिन आ सकता है जब आप सुअर के मांस का बड़ा टुकड़ा प्राप्त करना चाह सकते हो और तब आप स्वयं पिंजड़े में फंस जाओगे। <laughs> मैं फंस जाऊंगा। कहा हुआ कथन बुरा नहीं है मेरे प्यारे साथी। शायद क्रिसमस की पूर्व संध्या पर हमें न्यायाधिकारी को तो छोड़ ही देना चाहिए, परंतु अब यहां से जितना जल्दी हो बाहर निकल लो। जो हमने पहचाना था वो आप नहीं हो। किंतु जब ही वो आदमी दरवाजा खोल रहा था, बेटी ने कहा, मैं समझती हूं इन्हें आज हमारे साथ रुकना चाहिए, मैं नहीं चाहती कि यह चला जाए। और इसके साथ ही वह गई और दरवाजा बंद कर दिया।
अब लो व्यापारी ने कहा, यहाँ अब तुम क्या कर रही हो बेटा, जाने दो इसको, ये वो नहीं है जिसे तुम समझ रही हो। अब बेटी वहाँ बिल्कुल परेशान खड़ी थी और शायद ही जानती थी क्या उत्तर दे। वह सुबह उसे बहुत खुशी हुई थी जब उसने सोचा था कि बेचारे भूखे अभागे के लिए चीजों को वह कितना घर जैसा और क्रिसमस के अनुरूप बनाने के लिए तैयार कर रही थी। वह इस विचार को अचानक त्याग नहीं सकी और यही कारण था कि उसने घुमक्कड़ के लिए दया की मांग की। क्या कहा उसने? ओहो, क्या कहा उसने? कहा यही, मैं यहाँ इस अजनबी के बारे में सोच रही थी। वह पूरे ही वर्ष घूमता रहता है और पूरे देश में लगभग एक भी स्थान ऐसा नहीं है जहाँ उसका स्वागत होता है और जहाँ पर घर जैसा महसूस करता हो। वह जहाँ भी जाता है वहाँ से भगा दिया जाता है। उसे हमेशा गिरफ्तार होने और प्रश्न पूछने का डर लगा रहता है। मैं चाहूँगी कि वह हमारे साथ यहाँ पर शांति का एक दिन गुजारे और पूरे वर्ष में केवल एक दिन। अब लौ व्यापारी ने अपनी दाढ़ी के अंदर कुछ बुदबुदाया और बेटी का विरोध नहीं कर सका। तब उस लड़की ने कहा, निसंदेह यह एक गलती थी। उसने अपनी बात जारी रखी, किंतु खैर मैं नहीं, नहीं समझती कि हम ऐसे मनुष्य को भगा दें जिसे हमने ही बुलाया है। क्यों पिताजी, ऐसे व्यक्ति को हम भगा दें जिसे हमने बुलाया है और जिसके लिए हमने क्रिसमस की खुशी का वादा किया है। तुम तो किसी पादरी से भी बुरा उपदेश दे रही हो, ऐसा उसके बाप ने कहा। मैं तो सिर्फ यह आशा करता हूँ कि तुम्हें इसके लिए पश्चाताप ना करना पड़े, ऐसा उसकी बेटी ने कहा। अब युवती ने अजनबी का हाथ पकड़ लिया और मेज तक ले गई। आओ बैठ जाओ, भोजन करो, कहाँ तुम घूम रहे हो, डरते क्यों हो? पिताजी गुस्से में तो क्या, मैं तो खुश हूँ। अब उसने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उसने देख लिया था कि उसके पिता ने हार मान ली है। चूहेदानियों वाले आदमी ने एक शब्द भी नहीं कहा, वह केवल बैठ गया और भोजन लेकर खाने लगा। बीच बीच में वह उस युवती की ओर देख लेता था जिसने उस पर दया करने के लिए बीच में दखल दी थी। उसने ऐसा क्यों किया था? कौन सा मूर्खतापूर्ण विचार हो सकता है? इसके बाद रामजे रामजे में क्रिसमस की पूर्व संध्या ठीक वैसे ही गुजरी जैसा कि हमेशा गुजरती थी। अजनबी ने कोई परेशानी पैदा नहीं की क्योंकि उसने सोने के अलावा कुछ नहीं किया। दोपहर पहले वह अतिथि कक्षों में से एक सोफे पर लेटा रहा और लगातार सोता रहा। दोपहर को उन्होंने उसे जगाया ताकि वह क्रिसमस के अच्छे भोजन का अपना हिस्सा ले सके, लेकिन इसके बाद वह फिर सो गया। ऐसा लगता था मानो वर्षों से वह इतना शांतिपूर्वक और सुरक्षित नहीं सो पाया था जितना वहाँ राम रामसे में सोया था।
शाम को जब क्रिसमस वृक्ष को अप्रकाशित किया गया, उन्होंने उसे फिर जगाया और थोड़ी देर बैठक कक्ष में इस प्रकार आँखें टिमटिमाते हुए खड़ा रहा जैसे मोमबत्ती का प्रकाश उसे चोट पहुंचाता है। किंतु इसके बाद वह पुनः गायब हो गया। दो घंटे बाद उसे पुनः जगाया गया। उसे फिर भोजन कक्ष में नीचे जाना पड़ा और क्रिसमस की मछलियाँ और दलिया खाया। जैसे ही वो मेज मेज से खड़े हुए, वह सभी उपस्थित लोगों के पास गया और उसने उन सभी को धन्यवाद दिया और शुभ रात्रि कहा। लेकिन जब वह युवती के पास आया तो उसने उसे समझाया कि उसने जो वस्त्र पहन रखे हैं, वो क्रिसमस का उपहार है। उसे उन्हें वापस नहीं करना पड़ेगा। और यदि वह क्रिसमस की अगली पूर्व संध्या ऐसी जगह बिताना चाहे जहाँ पर शांतिपूर्वक रह सके और अस्वस्थ हो सके, उसका कोई अनिष्ट नहीं होगा तो फिर से उसका स्वागत किया जाएगा। चूहेदानियों वाले आदमी ने इस बात का कोई जवाब नहीं दिया। वह केवल असीम आश्चर्य के साथ युवती की तरह, युवती की तरफ़ टकटकी लगाकर देखता रहा। अगली सुबह लौह व्यापारी और उसकी बेटी प्रसन्नचित भाव में जल्दी क्रिसमस की पूजा के लिए जागे। उनका मेहमान यानी अतिथि वही चूहेदानी वाला अभी भी सोया हुआ था और उन्होंने उसे बाधा नहीं पहुंचाई। जब लगभग दस बजे वे लोग चर्च से वापस चले तो युवती बैठ गई और सामान्य से कहीं ज़्यादा निराशा में सिर लटका लिया। चर्च में उसे पता चला कि लव मिल के एक पुराने क्राफ्टर यानी कृषक को एक ऐसे आदमी ने लूट लिया था जो घूम घूम कर चूहेदानी बेचता था। ये बात उस लड़की लड़की को चर्च में पता चली और किसकी? वो जो तीस क्रोनर नहीं चुरा आया था, उसी के बारे में पता चला कि उसकी किसी चूहेदानी वालों ने लूट लिया और चूहेदानी उसके पास भी थी। फिर क्या हुआ? उसने क्या कहा? अब उसके पिता ने कहा, हाँ, वह बढ़िया आदमी था जिसे तुमने घर में आने की अनुमति दी थी, वो भी तो चूहे वाला था। अरे मैं तो सिर्फ़ यह सोचता हूँ कि इस समय अलमारी में चांदी की कितनी चम्मच बनी हुई, बची हुई है। गाड़ी मुश्किल से सामने की सीढ़ियों के पास पहुँची थी कि लव व्यापारी ने नौकर से पूछा, क्या अजनबी अब भी वही था? उसने आगे कहा कि उसने चर्च में सुना था कि वह आदमी चोर था। नौकर ने बताया कि आदमी जा चुका था, अपने साथ कुछ भी नहीं ले गया है। इसके अलावा विपरीत क्रिसमस उपहार के रूप में एक पैकेट छोड़ गया है, जिसके कृपा स्वरूप मिस विल मेंसन को स्वीकार करना था। मतलब ये जो पैकेट छोड़ गया, ये किसको स्वीकार करना था? मिस विल मेंसन को। युवती ने पैकेट खोला तो वह इतनी बुरा, इतनी बुरी तरह बंधा हुआ था कि उसके अंदर का सामान तुरंत दिखाई दे गया। वह खुशी से, वह खुशी से हल्का सा चीख पड़ी। उसे एक छोटी चूहेदानी मिली और इसके अंदर दस क्रोनर के तीन नोट थे। परंतु यही सब कुछ नहीं था। चूहेदानी में एक बड़े व टेढ़े अक्षरों में लिखा हुआ एक पत्र पड़ा था। उसमें क्या लिखा था? आदरणीय और दयालु कुमारी, क्योंकि पूरे दिन आप मेरे प्रति अच्छी रही, मानो मैं कोई कप्तान हूँ। मैं बदले में आपके प्रति अच्छा होना चाहता हूँ, जैसे कि मैं सचमुच में कोई कप्तान हूँ।
मैं क्रिसमस के अवसर पर एक चोर द्वारा आपको शर्मिंदा नहीं होने देना चाहता हूं, लेकिन आप यह धन सड़क किनारे वाले बूढ़े आदमी को वापस दे सकती हो, जिसने गरीब घुमक्कड़ों को लालच में डालने के लिए खिड़की की फ्रेम यानी किनारे पर थैला लटका रखा है। यह चूहेदानी एक ऐसे चूहे की ओर से क्रिसमस का उपहार है जो इस संसार की चूहेदानी में फंस गया। यदि यदि उसे कैप्टन ना बनाया गया होता, क्योंकि इस तरह उसे स्वयं को साफ करने यानी सही रास्ते पर लाने की शक्ति मिल गई थी। मतलब अब जो है वो चूहेदानी वाला जो चोर था वो सुधर गया था। और लास्ट में उसने क्या लिखा, मित्रता और अत्यंत आदर के साथ लिखने वाला आपका अपना कैप्टन वान स्टेल। तो इस तरीके से अच्छाई ने उसके दिल को जीत लिया। तो आप बताइएगा ये मेरी स्टोरी आपको कैसी लगी, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। Thanks for watching. Hello दोस्तों, आज हम आप लोगों को CBSE board का जो इंटर का English में सिलेबस है चौथा लेसन आप लोग।